Hello Kids, आज हम जानेंगे subtraction of 3 digit numbers without borrowing means कल हमने जाना था subtraction of 2 digit numbers with borrow borrow करने वाला और आज हम जानेंगे 3 digit numbers को without borrow हम कैसे solve करेंगे हम एक number लेंगे subtraction 121 from 453 में 453 में से 121 को हमें माइनस करना है हम इन नमबर्स को 100, 1s, 10s and 100s के फॉर्म में लिख लेंगे, 1s में आएगा 3, 10s में 5, 4 आएगा 100s में उसी तरह से 121 को भी हम प्लेस वैल्यूस में सेट करेंगे पहले, 1 आएगा हमारा 1s में, 2 आएगा 10s में and again 1 आएगा 1s में, subtract कर लेंगे, 3 में से 1 जाएगा तो कितना बचेगा बच्चो, 2, 5 में से 2 जाएगा तो, 3 and 4 में से 1 जाएगा तो, 3, होगा ना, इसी तरह से हम subtraction करते हैं without borrow, सारे sums हमारे without borrow वाले इसी तरह से solve होंगे, हम पहले सभी numbers को, सारे digits को, place values में set करेंगे, उसके बाद हम उसे solve करेंगे, ओके बच्चो, बाबाई,